गाज़ेपूर बॉटर पर 11 महिने से कृष्षी कानून की वापसी और निर्टम समर्थन मुल पर कानून की गारंटी की मांग को लेकर किसानों का अंदोलन जारी है किसान अंदोलन के जलते हैं गाज़ेबाद से दिली के तरफ जाने वाले दिली मेरट एक्सप्रेस वे पुरी तरह से बंद है जिसके चलते हरोज लाखों लोगों को परिशानी उठानी पड़ रही है गाज़ेपूर बाटर पर किसाना अंदूलन के अगवाई कर रहे किसाने तर आके श्टिकैट ने निश्टनल हाइवे 24 के दिल्ली गाज़ेपूर मुर्गा मंडी के तरफ से जाने वाले सर्विस लेन को खोलने की कवायत शुरू कर दी है सर्विस लेन पर लगे टेंट को उटाया ज्वारा किसाने तर आके श्टिकैट का कहना है रास्ते से पुलिस पुशासन द्वारा बंद किये गए हमने रास्ता बंद नहीं कर रखा है हम अपने टेंट हटा कर दिखाना चाहते हैं कि रास्ते पर दिल्ली पुलिस की जैसे ही सेंक्त किसान मोर्चा दिल्ली जाने का वहन करेगा गाज़ेपुर बॉर्डर पर अंदुलनकारी किसान दिल्ली के तरफ कूछ करेंगे है इस दिखाया है कि यह जो रोक रख्या है यह पुलिस न रोक रख्या जो यहां पर लगे वे थी अब यहां को गाड़ी निकल सकती है गाड़ी आएगी तो यहां को निकलेगी और सिर्थ यहां आंकर रुकेगी बेरिगेटिंग पर तो सिर्फ गाड़िया रहेंगी यह ट्रैक्टर भी शामिर है पहले आओ तो कोई और जब संयुक तुमोर्चा तहे करेगा हमको कहां जाना है महां चले जाएंगे अभी यह जो आपने रास्ता खली किस वज़े से क्या क्यों किया अदे यह दिखाने के लिए के कार उग रहा पुलिस ने रोग रख्या इस पर चाह दिख रहा दिली पुलिस दिख रहा किसा अरतो दो ट्रक्टर खड़े ते महरी बैरिगेटिंग ना बैरिगेटिंग है सरकार की दिली पुलिस की इसे खुलवाओ फटवाओ ताके अंबूलेंस से जा सके आमादमी जा सके और हमें भी दिली जाना है हम जाए गेस ताल के आपड़े इसको सरकार को खुज यह बैर कर निया है एक साल हो लिया स्कुलर शुप्रिम अर्या चानी है स्टे खोल देनसी जे तो दिली सरकार को उसरा मानीची है सुप्रिम कोट के आधे शमाल लो शुप्रिम कोट को था करें और चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दपाना न भूले